अभिषेक मल्हान और निश्चय मल्हान, दोस्तों इस वक्त जो है इन पर एक बड़ी कंट्रोवर्सी चल रही है और उस कंट्रोवर्सी पर अलग अलग वीडियोस भी आ रहे हैं। अब ऐसे में कंट्रोवर्सी तो इनकी चल रही है, लेकिन यहाँ पर वाहवाही हो रही है elvish yadav की। क्यों और किस लिए, चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों elvish yadav, हम सभी जानते हैं कि elvish yadav कंट्रोवर्सीज के साथ घिरे हुए हैं और उनकी पर्सनल लाइफ में बहुत सारा स्टफ चल रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी मीडिया या फिर मतलब हर छोटे से छोटा यूट्यूब चैनल और मेन स्ट्रीम मीडिया तक उनके बारे में बहुत कुछ छापती है। कुछ खबरें ऐसी होती है जिनका कोई सिर पैर भी नहीं होता, लेकिन आज तक elvish yadav ने कभी किसी पर कोई ऐसा कोई सख्त एक्शन नहीं लिया है और ना ही किसी को ये कहा कि ये डिलीट करो वो डिलीट करो। वो यहाँ पर जो है अपने तरीके से अपना सच सबके सामने रखते हैं और उसके बाद भाई फिर जनता की मर्जी। लेकिन यहाँ पर जो है इस वक्त एक ट्वीट सामने आ रहा है जिससे ये पता चलता है कि शायद जो है जो फिलहाल जो कंट्रोवर्सी चल रही है वो लोग इन सारी चीजों में बिलीव नहीं रखते और शायद अगर उनके खिलाफ कुछ बोला जाता है तो वीडियोस के पार्ट ट्रिम करने के लिए कहते हैं। यहाँ पर न्यूज़ बॉय जो कि एक जो है यूट्यूब चैनल चलाते हैं बहुत वक्त से और वो आपको गॉसिप्स देते हैं और जो है जो हमारे इन्फ्लुएंसर्स है, यूट्यूबर्स है, बिग बॉस से रिलेटेड भी वो काफ़ी सारी खबरें आपको आप तक पहुंचाते हैं। उनका एक अलग सा कंटेंट रहता है। तो उन्होंने काफ़ी सारी बातें कही थी fukra insaan के बारे में जब क्रेजी दीप ने वीडियो बनाया था कि लिरिक्स तो लिखे थे उन्होंने, क्रेडिट दे दिया किसी और को, साथ में एक झूठी कहानी बनाई। साथ ही साथ न्यूज बॉय, नियॉन मैन और बहुत सारे यूट्यूबर्स ने रिएक्ट किया जब निश्चय मल्हान ने कहा कि भाई उनका तो रैंक जो है वो 900 आया था। अब जब सारी चीजें सामने आई तो उसके बाद जो है ये सारी चीजें झूठी पड़ गई कि कोई रैंक ऐसा नहीं था। साथ ही साथ fukra insaan भी अपने गाने को लेकर एक्सपोज हो गए कि वो एक अलग ही कहानी बना रहे थे और जिसको क्रेडिट मिलना चाहिए था उसको क्रेडिट उन्होंने दिया भी नहीं। तो ऐसे में न्यूज बॉय का एक ट्वीट आता है, वो लिखते हैं elvish yadav की सबसे बेस्ट चीज पता है क्या है? He never told me to trim this or that part. He is like कर ले ब्रो जो कवर करना है तुझे, कि उन्होंने मुझे कभी नहीं कहा कोई वीडियो का पार्ट ट्रिम करने के लिए। और साथ ही साथ न्यूज बॉय ने एक और चीज लिखी है, सब पीआर का खेल है गाइस। जी हाँ, तो अब यहाँ पर देखा जाए तो भाई पहले ऐसा लगता था कि यूट्यूब कम्युनिटी में बहुत एकता है, लाइक वो मुट्ठी बंद है, अब वो मुट्ठी खुल चुकी है और फिंगर्स जो है तितर बितर हो रही हैं। आप सभी को क्या कुछ कहना कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।